खास बात जो ड्रिप इरिगेशन है उसमें ये है कि थोड़े थोड़े अंतराल पर ज़्यादा बार बार हम सिंचाई करते हैं। यानी कि क्यारियों में तो अपने को क्यारी भरनी पड़ती है, स्प्रिंकलर में भी तीन घंटे, चार घंटे, पाँच घंटे एक जगह स्प्रिंकलर चलता है। लेकिन ड्रिप के माध्यम से अगर सिंचाई अपन कर रहे हैं तो पंद्रह मिनट है, बीस मिनट है, आधी घंटा है, जनरली इतनी हर फसल है उसकी अवस्था के अनुसार कितने पानी की ज़रूरत है, पूरी तरह से ये गणितीय कैलकुलेशन है कि पौधे की जल मांग कितनी है, उतनी देर तक ड्रिप को चलाना है। और हर दिन चलाएंगे या एक दिन छोड़ के अगले दिन चलाएंगे या साप्ताहिक रूप से भी चला सकते हैं, लेकिन जितना अंतराल कम होगा, यानी कि प्रतिदिन अगर ड्रिप के माध्यम से देते हैं, थोड़ा थोड़ा पानी देते हैं तो वो सबसे बढ़िया है। और आजकल तो एक और आधुनिक इसमें पद्धति आ गई जिसको पल्स इरिगेशन बोलते हैं। एक दिन में भी कई बार सिंचाई कर सकते हैं। कुल जो पानी देना है वो तो उतना ही देना है, लेकिन अपन अंतराल कम किया और पानी एक बार देने की जो ज़रूरत है वो कम करी, तो उसमें हमारी फसल की जो उत्पादन है कुल वो भी बढ़ेगा और ख़ास करके उसकी गुणवत्ता है उसमें काफ़ी इजाफा होगा। ड्रिप इरिगेशन का जो अंतिम सोपान है वो है इसका ऑटोमेशन, जो कि बहुत आधुनिक फार्म है। आ, किसान साथियों के आसपास के कुछ काश्तकार जो ग्रीन हाउसेज में खेती कर रहे हैं उन उन लोगों ने किया होगा स्वचालन या ऑटोमेशन। तो ड्रिप का ऑटोमेशन एक इस तरह की विधि है, बहुत सिंपल भी है और कॉम्प्लिकेटेड भी है। इसमें कंट्रोलर के आधार पे ड्रिप संयंत्र है वो अपने आप चलता है। आ, कब चलना है, कितनी देर तक चलना है, उसमें पोषक तत्व फर्टिगेशन के माध्यम से कितने जाने हैं, ये सारी चीज़ कंट्रोलर के माध्यम से कंट्रोल होती हैं। और हर फसल की ज़रूरत के मुताबिक उसमें सिंचाई जल भी जाएगा, उसमें पोषक तत्व भी जाएंगे और हमारा जो लक्षित प्रोडक्शन है, लक्षित उत्पादन है वो प्राप्त होगा। और ख़ास करके आजकल बाज़ार की जो मांग है वो अच्छी गुणवत्ता की सब्जियां, अच्छी गुणवत्ता के फूल, अच्छी गुणवत्ता के फल, उसमें एक अच्छी चमक हो, एक बराबर सबकी साइज हो, ये सारा ड्रिप के साथ साथ इसमें फर्टिगेशन और ऑटोमेशन के माध्यम से संभव है।